आज मैं ऐसी रेसिपी बना रही हूँ कि आप देखते ही बनाएँगे, देखते ही मुँह में पानी आ जाएगा। बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे। आप इसे बाज़ार से बहुत महंगी खरीदते होंगे, लेकिन घर पे बिल्कुल शुद्ध बिना मिलावट के इसे बना सकते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कप गेहूँ का आटा ले लेंगे। गेहूँ का आटे को मैं छान ली हूँ और जिससे डेली रोटी बनाती हूँ ना, वही आटा है। थोड़ा सा महीन है ये आटा। इस मिठाई के लिए मोटा आटा चाहिए, हल्का दरदरा। तो इसके लिए हम आधा कप सूजी डाल देंगे इसमें, तब ये दरदरा हो जाएगा। सूजी आप मोटी वाली या पतली वाली कोई भी ले सकते हैं। दो तरह की सूजी आती है, एक महीन रहती है, एक थोड़ा मोटी रहती है। और इसमें मैं दो चम्मच भर के देसी घी डाल दी हूँ और बढ़िया से मिला ले रहा हूँ ताकि घी कोने कोने पहुँच जाए आटे में बिल्कुल बढ़िया से। इस तरीके से ये बाइंड होगा ऐसे। बस दो चम्मच डाली हूँ। अगर घी आपको ज़्यादा पसंद हो तो दो तीन चम्मच घी और डाल सकते हैं इसमें। और थोड़ा थोड़ा दूध डालकर थोड़ा सख्त आटा लगाकर तैयार कर लूँगी। आटा को आप पानी से भी लगा सकते हैं। थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे, एकदम से डाल देंगे तो आटा पतला हो जाएगा, तो इसमें और आटा मिलाना पड़ेगा। थोड़ा सख्त आटा लगाएंगे और 10 मिनट के लिए इसे कवर करके छोड़ देंगे, तब थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। एक कप दूध में इतना बच गया है। 10 मिनट हो गया आटा रखे, थोड़ा सा और मसल लेंगे और इसकी तीन लोई बना लेंगे बराबर बराबर। थोड़ा छोटी बड़ी हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। इसे गोल कर लेंगे इस तरीके से। अब इसे हम बेल लेंगे रोटी की तरह। चकले में थोड़ा सा मैं घी लगाकर बेल ले रही हूँ। अगर आप घी से ना बेल पाएँ तो थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर बेल लें। पहले हाथ से बढ़ा लूँगी, उसके बाद बेल ले रही हूँ। रोटी की तरह इसे बेल लेंगे। इसे बहुत पतला नहीं करना, थोड़ा मोटा ही रखना है। मैं दिखा रही हूँ। मैं churma laddu बनाऊंगी। ये देखें, इतना मोटा होना चाहिए ताकि ये अंदर तक आसानी से पक जाए। हम गैस पे एक पैन रखे हैं, आप तवा में भी इसे बना सकते हैं, चिपकता नहीं है ये। मीडियम फ्लेम पर डाली हूँ। तवा गर्म हो जाएगा तो मैं गैस का फ्लेम लो कर लूँगी। एक चाकू से या चम्मच से ऐसे होल कर दे रही हूँ। इसमें मैं घी डाल दूँगी। घी डाल देंगे तो धीरे धीरे अंदर तक ये रोटी पक जाएगी। मैं इसका churma laddu बना रही हूँ तो लड्डू बहुत स्वादिष्ट बनेगा। ऐसे देखें, देसी घी डालेंगे, बहुत अच्छा churma laddu बनेगा।
आप इस लड्डू को किसी पूजा में भी बना सकते हैं, प्रसाद के रूप में। धीरे धीरे घी के साथ पक रहा है। इसे पलट दे रहा हूँ, लेकिन अच्छा कलर इधर अभी आया नहीं है। दोनों तरफ़ से मैं इसे उलट पलट कर लाइट ब्राउन कलर आते तक सेकेंगे। घी के साथ कैसे धीरे धीरे पक रहा है आप देख पा रहे होंगे। बहुत अच्छा इसका लड्डू बनता है। जो लोग कम घी खाना पसंद करते हैं, उनके लिए मिठाई बढ़िया है। अगर घी आप ज़्यादा पसंद करते हो तो बाद में भी डाल सकते हैं घी। अभी मैं बताऊंगी। अच्छा कलर आ जाएगा तो निकाल लेंगे। इतना बढ़िया सेकेंगे इसे कि कच्चा बिल्कुल ना रहे। ये बढ़िया से सीख चुकी है रोटी। इसे हम निकाल लेंगे। कितना अच्छा लाइट ब्राउन कलर आया है। ऐसे सेकेंगे तो रोटी अंदर तक बढ़िया पकेगी। ऐसे पकाना है। तो एक और सेक ले रही हूँ। अगर तवा गरम हो जाए तो गैस का फ्लेम लो करके धीमी आंच पर सेकें। इसमें भी मैं होल बना दे रही हूँ। ऐसा करने से ये रोटी खस्ता बनेगी, बिल्कुल घी के साथ पकेगी तो लड्डू का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। जैसे लड्डू बनाते हैं उसी तरीके से इसकी बर्फ़ी भी बना सकते हैं, कोई भी शेप दे सकते हैं। तो इसे भी हम उलट पलट कर सेक लेंगे, जब तक लाइट ब्राउन कलर न आ जाए तब तक सेकेंगे, लेकिन धीमी आंच पर सेकें। देखो कलर बढ़िया आ गया है, दोनों तरफ से एकदम ब्राउन हो जाए। ज़्यादा अच्छे तरीके से सेक लेंगे तो कुरकुरी बनती है एकदम। घी के साथ पका रहता है ना, तो अच्छा कलर आ चुका है। हम तीनों रोटी सेक के तैयार कर लिए। थोड़ा गरम है, गरम गरम में इसे हम तोड़ लेंगे। वैसे आप इसे ठंडा करके भी तोड़ के पीस सकते हैं। सब में बढ़िया कलर आया है। मैं थोड़ा गरम तोड़ के पीस रही हूँ। मैं आगे बता रही हूँ कि क्यों मैं थोड़ा गरम गरम में तोड़ के पीस रही हूँ। पहले तोड़ ले रही हूँ, बिल्कुल खस्ता है, ऐसे हाथ से मसलते हैं ना तो ये चूर चूर हो जाती है, क्योंकि घी के साथ अच्छे तरीके से आटा पक गया है, कच्चा बिल्कुल नहीं है। मैं churma laddu बना रही हूँ। churma laddu मार्केट में बहुत महंगा मिलता है। आप घर पे बनाएंगे, शुद्ध घी के साथ बनाएंगे, बहुत टेस्टी होता है ये लड्डू। चाहे किसी त्यौहार में बना लें या जब कुछ मीठा खाने की इच्छा हो तब बना लें। मैं एक ब्लेंडर जार ले ली हूँ, जो रोटी तोड़ी हूँ इसी में डालकर पीस ले रही हूँ। थोड़ा दरदरा जैसे सूजी होती है।
बिल्कुल महीन पाउडर करने से लड्डू बढ़िया नहीं लगता है, लड्डू थोड़ा दानेदार ही अच्छा लगता है। कितना बढ़िया कलर आया है, क्योंकि रोटी बहुत अच्छे से सिकी थी इसलिए ऐसे कलर आया है। आप भी रोटी बढ़िया सेकेंगे तो ऐसे ही कलर आएगा। अब मैं एक कप पिसी हुई चीनी डाल दे रही हूँ। आप चाहें तो इसमें बूरा भी डाल सकते हैं या गुड़ भी डाल सकते हैं महीन तोड़ के। मैं आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट डाल दे रही हूँ, सूखे नारियल का बुरादा है, और आधा चम्मच इलायची का पाउडर डाल दी हूँ। जो मैं सूखे नारियल का बुरादा डाली हूँ ना, इसे मिक्सी में दोबारा से पीस ली, बिल्कुल महीन हो गया है और अच्छे तरीके से मिला ले रही हूँ। मैं रोटी थोड़ा गरम गरम तोड़ के पीसी थी, इसलिए इसमें मैं चीनी डाल दी हूँ पीसी हुई। थोड़ा सा मेल्ट होके लड्डू आसानी से बाइंड हो जाएगा, बन जाएगा। अगर एकदम ठंडी रोटी करके पीसेंगे तो इसमें और घी या दूध डालना पड़ेगा। मैं इसमें काजू और बादाम किशमिश बारीक काट के डाल दी हूँ। इसे आप अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो डालना चाहें बादाम काजू कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अगर आपका मिक्स भरभरा हो तो इसमें दो तीन चम्मच घी या दो तीन चम्मच दूध डाल सकते हैं। पहले एक चम्मच डाल के देखें, अगर लड्डू बाइंड हो तो और दूध और घी ना डालें। जितने से आपका लड्डू बाइंड हो जाए उतना घी या दूध डाल लें। मुझे डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं थोड़ा गरम गरम में चीनी डाल दी हूँ तो चीनी हल्का सा मेल्ट हो गई है तो लड्डू का शेप दे ले रही हूँ। लड्डू थोड़ा सा छोटा या बड़ा अपने इच्छा अनुसार बना सकते हैं। जब ये मिक्स ठंडा होगा तब चीनी डालेंगे तो थोड़ा सा घी आपको ज़रूर डालना पड़ेगा या दूध डाल लें। घी डालेंगे तो लड्डू ज़्यादा समय तक चलेगा, ख़राब नहीं होगा। दूध डालने से 10-15 दिन में लड्डू ख़त्म करना पड़ेगा। तो मैं सारा लड्डू बना ली हूँ। इस तरीके से आप भी एक बार लड्डू बनाएं। आपका churma laddu कैसे बना अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। मैं एक तोड़ के दिखा रही हूँ, बहुत अच्छा लड्डू बना हुआ है, कम घी में मैं बनाई हूँ। churma laddu में घी अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक बार आप ज़रूर इसे ट्राई करें।